करने आते हैं इन सभी मंद्रों को तो आप बखु भी जानते हैं लेकिन क्या आपने ऐसे किसी मंद्र के बारे में सुना है जो दिन में दो बार समुद्र में डूब कर अपना जला विशे करवाता है यद नहीं सुना तो हम आपको एक ऐसे अनोखे मंद्र के बारे में बताने जा रही हैं जिसे जानने के बाद आप भी वहाँ जरूर जाना चाहोगे। भगवान शिव के इस मंदिर की खोज लगभग 200 साल पहले हुई। इस मंदिर में शिवलिंग के दर्शन दिन में केवल एक बार ही होते हैं। बाकी समय ये मंदिर समुद्र में डूबा रहता है। समुद्र तट पर दिन में दो बार जुवार भाटा आता है। जुवार भाटा के कारट पानी मंदिर के अंदर पहुच जाता है। इस प्रकार समुद्र का पानी दिन में दो बार शिवलिंग का जलाविशेक कर वापस लट जाता है। ऐसा हर लोज सुभह और शाम को होता है। जुवार की समय शिवलिंग पूरी तरह से जलमंगन हो जाता है। उस समय वहां किसी को भी जाने की अनमती नहीं है। यहां दर्शन के लिए आने वाले शर्धालों को खास तोर से परचे बाटे जाते हैं। जिसमें जुवार भाटा आने का समय लिखा होता है। ताकि उस वक्त मंदिर में कोई ना रहे। इस मंदिर का जिक्र शिव पुराण में रूद्र सहिंता के एकदश अध्याय में मिलता है। जो इस शिव धाम के प्राचीन होने का प्रमाड है। इसकंद पुराण में इस मंदिर की निर्माण के बारे में काफी विस्तार से बताय गया है। पौराडिक कथा की अनुसार ताड़कासुर लक्षस ने अपनी कठोर तपस्या से शिव को प्रसंद कर लिया और अमर होने का वर्दान मागा। इस बर्दान को नकारने पर ताड़कासुर ने दूसरा बर्दान मागा कि उसे सिर्फ शिव पुत्र ही मार सके और वो भी छे दिन की आयुका। बर्दान मिलते ही ताड़कासुर ने तीनों लोकों में हाहाका और मचाना शुरू कर दिया। सभी देवता और दिशिमुनी उसकी आतंक से परिशान होकर महादेव की शरण में पहुँचे तब श्वेत परवत के पिंडी से कार्तिकी का जन्गुआ और उन्होंने ताड़कासुर का बद किया जब भगवान कार्तिकी को पताचला की ताड़कासुर उनके पिता भुलेनात का परमभक्त था तो वो आत्मगलानी से भर उठे इस पर भगवान विश्णुनी उन्हें एक उपाय बताया कि वे यहाँ पर शिवलिंग इस्थापित करें और रोज माफी के निर प्रातना करें इस तरह से यह शिवलिंग यहाँ इस्थापित हुआ तब से ही इस तीर्थ को स्थमवेश्वर कहते हैं